हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका A TO Z classes में। बिहार बोर्ड के केमिस्ट्री के लिए सॉलिड स्टेट का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बतलाने जा रहे हैं, जिसमें पार्ट वन में कुछ क्वेश्चन बतलाए गए हैं सॉलिड स्टेट का ही, और इस वीडियो में भी सॉलिड स्टेट का आगे का महत्वपूर्ण क्वेश्चन बतलाने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन स्टार्ट होता है ट्वेंटी वन से, वन से ट्वेंटी तक फर्स्ट वीडियो में बतला दिया गया है। तो ट्वेंटी वन का वीडियो देखते हैं। एक बोर मैग्नेटन किसके बराबर होता है? तो मैग्नेटन जो होता है चुंबकीय आघूर्ण निकालने का मात्रक होता है, चुंबकीय आघूर्ण मैग्नेटिक मोमेंट। तो इसका आंसर होगा एक मैग्नेटन क्या होता है nine point two seven into ten to the power twenty four M A M square. तो ये जो होता है मैग्नेटिक मोमेंट का यूनिट है, मात्रक होता है। तो वो इक्कीस का आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन ट्वेंटी टू, यदि बैंड गैप zero point seven electron volt हो तो वह किस प्रकार का पदार्थ होगा? तो पदार्थ सुचालक, कुचालक, अर्धचालक, अतिचालक होता है। तो यहाँ पर यदि बैंड गैप शून्य हो जाता है तो वो सुचालक रहता है। अब बैंड गैप छः यदि हो जाएगा तो वो कुचालक हो जाता है। लेकिन यहाँ पर दिया zero point seven electron volt, तो बैंड गैप है तो ये अर्धचालक होगा, मतलब थोड़ा सा बैंड गैप रहेगा तो वो अर्धचालक होगा। तो ट्वेंटी टू का आंसर आपका होता है बी। ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से किस धातु की समन्वय संख्या आठ होती है? समन्वय संख्या कोऑर्डिनेशन नंबर आठ किस धातु का होगा? तो ऑप्शन दिया हुआ है पोटेशियम, फेरस, जिंक, एयू। तो यहाँ पर समन्वय संख्या आठ वाला धातु कौन है? तो आंसर हो जाएगा पोटेशियम, तेईस का ए। ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ विषम दैशिकता दर्शाएगा? तो दो प्रकार का गुण होता है, वो समदैशिकता, एक होता है विषम दैशिकता। तो जो क्रिस्टल रहता है, क्रिस्टलीय ठोस, वो विषम दैशिकता, और जो अक्रिस्टलीय ठोस रहता है वो समदैशिकता दर्शाता है। तो यहाँ पर विषम दैशिकता हमको क्रिस्टलीय खोजना है। तो ग्लास क्यूब ये तो क्रिस्टलीय नहीं होता है, तो ए नंबर ऑप्शन नहीं। लकड़ी, प्लास्टिक ये सब क्रिस्टलीय नहीं है। तो क्रिस्टलीय कौन है? बी नंबर में B A C L two. तो B A C L two विषम दैशिकता दर्शाएगा। तो ट्वेंटी फोर का आंसर होता है आपका बी, क्रिस्टलीय देखना था। ट्वेंटी फाइव, शॉटकी दोष होने का कारण है। देखिए फ्रैंकल दोष होता है एक शॉटकी दोष, क्रिस्टलीय दोष दोनों है। फ्रैंकल दोष और शॉटकी दोष दोनों क्रिस्टलीय दोष है। तो फ्रैंकल दोष में क्या होता है, केटायन मतलब धन आयन जो है अंतरालीय स्थल में चले जाते हैं, लेकिन शॉटकी दोष में गायब होता है, दोनों अनुपस्थित हो जाता है। कौन कौन?
तो कैटायन और एनायन मतलब धन आयन और ऋण आयन दोनों के दोनों गायब हो जाएंगे तो शॉटकी दोष का कारण बनेगा। तो यहाँ आंसर आपका शॉटकी दोष का कारण हो जाएगा D number option, lattice site से मतलब जहाँ पे कण होना चाहिए वहाँ से कैटायन और एनायन मतलब धन आयन और ऋण आयन के पेयर की अनुपस्थिति होगा। तो जब भी होगा तो पेयर में, जोड़ा में, एगो धनायन एगो ऋणायन, या तो दो गो धनायन तो दो गो ऋणायन। तो आंसर ट्वेंटी फाइव का आंसर आपका होता है डी। ट्वेंटी सिक्स, यक्स तथा वाई तत्वों से निर्मित यौगिक घनीय संरचना में क्रिस्टलीय होते हैं, जिसमें यक्स परमाणु घन के कोण पर वाई परमाणु फलक के केंद्र पर उपस्थित हो तो यौगिक का सूत्र। तो पहले ये जान लीजिए, क्रिस्टल घनाकार क्रिस्टल में कोण पर जो होते हैं एक कण उपस्थित रहेगा। अब पिंड के केंद्र, अंतः केंद्र बोला जाए, पूरा बॉडी का पिंड केंद्र या अंतः केंद्र, तो वहां पर भी एक कण रहते हैं, लेकिन फलक केंद्र में तीन रहते हैं। तो कोण पर एक तो यक्स का मान वन हो जाएगा, अब फलक पर तीन तो बाई का मान तीन हो जाएगा। तो यौगिक का सूत्र बनेगा यक्स वाई थ्री, यक्स का मान वन और वाई का मान तीन। तो ट्वेंटी सिक्स का आंसर आपका ए होता है X Y three. Twenty seven, Beveridge जालक की संख्या होती है, तो बेवरेज जालक की संख्या चौदह, लेकिन मूल क्रिस्टल तंत्र बोलेगा तो सात होगा। अब बेवरेज जालक की संख्या चौदह यहाँ पर होगा। आप इसी तरह के वीडियो को अंत तक देखते रहें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, और यदि कमेंट लाइक करना चाहते हैं, किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो ज़रूर कर सकते हैं। तो यहाँ पर ट्वेंटी सेवन का आंसर बी, ट्वेंटी सेवन का आंसर सी होता है, बेवरेज जालक की संख्या चौदह। ट्वेंटी एट, पी टाइप अर्धचालक में बहुसंख्यक आवेश वाहक होते हैं। तो ये जान लीजिए अर्धचालक दो टाइप का, एन टाइप और पी टाइप। तो यहाँ पर एन टाइप में इलेक्ट्रॉन के प्रवाह से होता है आवेश, आवेश के रूप में वाहक होता है इलेक्ट्रॉन। अब पी टाइप मतलब पॉजिटिव, तो यहाँ पर छिद्र होते हैं, होल, छिद्र यहाँ पर बोला जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पी टाइप हम लोग को बोला है तो आंसर बी हो जाएगा छिद्र, लेकिन एन टाइप बोलेगा तो इलेक्ट्रॉन आंसर होगा। तो यहाँ पर आपका अट्ठाईस का आंसर होता है बी। ट्वेंटी नाइन, फलक केंद्रित मतलब एफ सी सी इकाई सेल में त्रिज्या एवं किनारे की लंबाई में संबंध। तो देखिए हम टोटल का बता देते हैं। सिंपल में जो होता है ए बराबर टू आर होता है, ये सरल इकाई सेल के लिए किनारा बराबर होता है टू इंटू त्रिज्या। बी सी सी के लिए होता है फोर आर बटे रूट थ्री और एफ सी सी के लिए ए बराबर होता है फोर आर बटे रूट टू। तो ऊपर में चार है और नीचे में रूट टू, तो एक रूट टू रूट टू कट जाएगा, तो ऊपर में टू रूट टू बचेगा, तो ए बराबर हो जाएगा two root two into R. तो आपका ट्वेंटी नाइन का आंसर होता है सी। थर्टी, यदि band gap six electron volt हो, बैंड गैप क्या होता है? तो दो प्रकार के चालन पट्टी होता है, एक होता है संयोजी और एक होता, एक होता है क्या चालन पट्टी, एक होता है वैलेंस पट्टी। तो यहाँ पर वीवी और सीवी, कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड। तो वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन निकलकर कंडक्शन बैंड में जाता है, तो वही दोनों के बीच में जो गैप रहता है उसको हम लोग बैंड गैप बोलते हैं। तो बैंड गैप के आधार पर तीन प्रकार के जानते हैं, सुचालक, कुचालक और अर्धचालक। तो यदि बैंड गैप जीरो रहेगा तो वो विद्युत का चालक होगा। अब बैंड गैप यदि सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो रहा है तो वो क्या हो जाता है, यहाँ पर इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, मतलब कुचालक होता है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट सिक्स हो जाएगा तो वो क्या हो जाता है, कुचालक। तो यहाँ पर आंसर आपका आता है इनमें से कोई नहीं, क्योंकि कुचालक का आंसर दिया हुआ नहीं है। तो आंसर आपका होता है तीस का डी। और यदि कुचालक मारता तो जिम्मा नंबर ऑप्शन में रहता वो कुचालक हम लोग मारते। तो यहाँ पर कुचालक है नहीं, विद्युत चालक है, अर्धचालक है, अतिचालक है, इनमें से कोई नहीं। तो तीस का आंसर आपका होता है इनमें से कोई नहीं। थर्टी वन, यदि band gap zero electron volt हो, मतलब कोई बैंड गैप नहीं है, ओवरलैप रहेगा, दोनों क्या है ओवरलैप, कोई बैंड गैप नहीं है तो दोनों सटा हुआ रहेगा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा वैद्युत चालक या सुचालक भी बोल सकते हैं। तो आपका आंसर इकतीस का ए हो जाएगा। आपको बैंड गैप का कंसेप्ट दे चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। तो जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब कोई बैंड गैप नहीं है, तो इकतीस का ए। थर्टी टू, निम्नलिखित में कौन बेरवादार ठोस है? तो बेरवादार बोलते हैं अक्रिस्टलीय को और रवादार ठोस बोलते हैं क्रिस्टलीय ठोस को। तो यहाँ पर हम लोग को बेरवादार का मतलब पहले समझिए कि अक्रिस्टलीय का आंसर खोजना है। तो अक्रिस्टलीय ग्लास हो जाएगा, तो option number B quartz glass. तो थर्टी टू का आंसर आपका बी होता है। थर्टी थ्री, यदि एक गोला क्रिस्टल के किनारा पर हो तो इसकी इकाई सेल में कितनी साझेदारी होगी? देखिए यदि पिंड केंद्र में रहता तो हंड्रेड परसेंट, बी सी सी में रहता है तो पचास परसेंट और किनारा पर रहेगा तो पच्चीस परसेंट होगा, क्योंकि किनारा पर वन बटे फोर होता है तो वन बटे फोर से डिवाइड करेंगे तो hundred into one by four कितना हो जाएगा, twenty five percent. Thirty four, P N junction diode में विद्युत प्रवाह का कारण होता है। तो देखिए इसमें दोनों आपका पी टाइप भी अर्धचालक है और एन टाइप अर्धचालक का जंक्शन है, मतलब दोनों का मिलन है। तो हम लोग जानते हैं कि पी के कारण पी टाइप में छिद्र होता है और एन टाइप में विद्युत धारा का प्रवाह कारण बनता है इलेक्ट्रॉन। तो पी में छिद्र और एन में इलेक्ट्रॉन, लेकिन दोनों यहाँ पर है, पी एन जंक्शन में दोनों रहता है, पी टाइप और एन टाइप दोनों। तो आंसर क्या हो जाएगा? दोनों रहना चाहिए, इलेक्ट्रॉन और छिद्र। तो आंसर सी हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन तथा छिद्र दोनों। तो चौंतीस का आंसर आपका सी होता है। थर्टी फाइव, जर्मेनियम जीई अर्धचालक के साथ उपस्थित एएस आर्सेनिक क्या होता है? तो देखिए, जब उपस्थित एक दो तत्व रहेगा या एक दो परमाणु रहेगा तो उसको डोपेंट बोलते हैं। जब बाहर से कोई मिलाया जाता है तो वो उसको डोपेंट के रूप में बोला जाता है। तो यहाँ पर थर्टी फाइव का आंसर आपका सी होता है, डोपेंट। अर्धचालक में मिलाया जाता है इसकी चालकता को बढ़ाने के लिए। तो जर्मेनियम में आर्सेनिक क्या कहलाता है? डोपेंट। थर्टी फाइव का सी आंसर आपका। इसी तरह हमारे चैनल के साथ बने रहें। केमिस्ट्री के प्रत्येक चैप्टर का बिहार बोर्ड के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि बिहार बोर्ड में आने की हंड्रेड परसेंट गारंटी देता है। हमारे वीडियो को अंत तक देखते रहें और objective में पैंतीस में पैंतीस बनाने की गारंटी रखें।